Hello friends, welcome to our channel Pankhudi classes. आज हम शुरुआत करेंगे UPSSSC PET का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो हमारा सबसे पहले जो टॉपिक होगा वो होगा सिंधु सभ्यता क्या थी, ठीक है, उसके बारे में जानेंगे। जैसा कि बिल्कुल सिक्वेंस से चलेंगे हम, और इसके वीडियो के लास्ट में आपको मैं क्वेश्चन भी देने वाला हूं, तो उन क्वेश्चन को भी आपको लगाना है और देखना है कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। क्वेश्चन तो फ़िलहाल बहुत होते हैं, लेकिन मैंने आपके लिए कुछ क्वेश्चन रखे हैं, वो आप इस वीडियो के लास्ट में देखेंगे। तो हम शुरुआत करते हैं, क्योंकि वीडियो लेक्चर थोड़ा सा लेंथी हो सकता है, तो हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम परिचय जानेंगे क्या है। देखिए, भारत का इतिहास सिंधु घाटी सभ्यता से प्रारंभ होता है, जिसे हम हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं, ठीक है। यह सभ्यता, नेक्स्ट पॉइंट है, यह सभ्यता लगभग 2500 ईस्वी पूर्व दक्षिण एशिया के पश्चिमी भाग में फैली हुई थी, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान तथा पश्चिम भारत के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता मिस्र, मेसोपोटामिया, भारत और चीन, किस किस में? देखिए, मिस्र, मेसोपोटामिया, भारत, चीन की चार सबसे बड़ी प्राचीन नगरीय सभ्यताओं में से अधिक उन्नत थी। 1920 में भारतीय पुरातत्व विभाग द्वारा किए गए सिंधु घाटी के उत्खनन से प्राप्त अवशेषों से हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो जैसे दो प्राचीन नगरों की खोज की गई। कौन कौन से, कब की गई? 1920 में, ठीक है। कौन कौन से अवशेषों के? हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो दो नगर थे जो प्राचीन नगर थे, ठीक है। नगर आप समझते हो, सिटी। नेक्स्ट है, भारतीय पुरातत्व विभाग के तत्कालीन डायरेक्टर जनरल जॉन मार्शल ने 1924 में सिंधु घाटी में एक नई सभ्यता की घोषणा की। हड़प्पा सभ्यता के ये क्या है? हड़प्पा सभ्यता के महत्वपूर्ण स्थल, इनके बारे में जानेंगे हम। सबसे पहले स्थल पढ़ेंगे, उसके उसके बाद खोजकर्ता, अवस्थित कहाँ है, मतलब महत्वपूर्ण खोज। ओके, बहुत हैं, मैं आपको सारे इसमें बताऊंगा। सबसे पहले यही देख लेंगे हम कि लिखा है स्थल कौन सा है, हड़प्पा। खोजकर्ता कौन है? दयाराम साहनी। ये ज़्यादातर पूछा जाता क्वेश्चन है, ये आप इसको इम्पोर्टेंट लिख सकते हैं। अवस्थित कहाँ है ये आज हड़प्पा? पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में। देखिए, एक पंजाब इंडिया में भी है और एक पंजाब पाकिस्तान में भी है, ठीक है। तो पा, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में मोंटगोमरी ज़िले में रावी नदी के तट पर अवस्थित है। इसके महत्वपूर्ण खोजकर्ता, इसमें मतलब जो खोज हुई वो किस किस को हुई? मनुष्य के शरीर की बलुआ पत्थर की बनी मूर्तियाँ, अन्नानागार, बैलगाड़ी, ये सब इनमें मिली हुई चीज़ें हैं, ठीक है। आगे चलते हैं।
ये लिखा है कि मोहनजोदड़ो मृतकों का टीला जैसे कहा जाता है, किसने खोज की? राखलदास बनर्जी ने। कब? 1922 में। कहाँ अवस्थित है? पंजाब, सॉरी पाकिस्तान के पंजाब प्रांत के लरकाना जिले में सिंधु नदी के तट पर स्थित है। क्या प्राप्त हुआ? विशाल स्नानागार, अन्नागार, कांस्य की नर्तकी की मूर्ति, पशुपति महादेव की मुहर, दाढ़ी वाले मनुष्य की पत्थर की मूर्ति, बुने हुए कपड़े, ये सब यहाँ से। फिर आता है सूत कांग, सूत का डोर, ये यहाँ से खोजकर्ता कौन है? स्टीन उन्नीस सौ उनतीस में। ये इसमें मतलब अवस्थित कहाँ है? ये भी पाकिस्तान के दक्षिण पश्चिमी राज्य के बलूचिस्तान में दास्त नदी के किनारे पर अवस्थित है। यहाँ से मिला है हड़प्पा और बेबीलोन के बीच व्यापार का केंद्र बिंदु, ठीक है, मतलब केंद्र बिंदु था यहाँ पे। नेक्स्ट आता है चहुंदड़ो, ये किसने खोज की? एन जी मजुमदार ने। यहाँ अवस्थित कहाँ है ये? सिंधु नदी के तट पर सिंध प्रांत में। यहाँ से मिला है मन के बनाने की दुकानें, बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पद चिन्ह, मतलब पैर के चिन्ह। ओके, ये था इसमें। मैं सारे बताने वाला हूँ आपको, बस आप ध्यान से इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। जो नए हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए मिलते हैं आगे वाले। देखिए आमरी किसने खोज की? एन जी मजुमदार 1935 में सिंधु नदी के तट पर अवस्थित है। हिरन के यहाँ से साक्ष्य मिले। कालीबंगन यहाँ घोष ने की उन्नीस सौ तिरपन में राजस्थान, राजस्थान में घग्गर नदी के किनारे अवस्थित है। यहाँ से मिला अग्नि वेदिकाएँ, ऊँट की हड्डियाँ, लकड़ी का हल। ओके, फिर आता है सबसे इम्पोर्टेंट लोथल, सबने पढ़ा होगा लोथल। यहाँ, यहाँ जो खोज करता है वो है आर राव उन्नीस सौ तिरपन में। यहाँ अवस्थित है गुजरात में कैम्बे की कड़ी के नज़दीक भोगवा नदी के किनारे पर अवस्थित है। यहाँ से प्राप्त मिल हुआ है मानव निर्मित बंदरगाह, गोदीवाड़ा, चावल की भूसी, अग्निवेदिकाएँ, शतरंज के, शतरंज का खेल। नेक्स्ट है सूरकोटदा, ये जेपी जोशी ने की खोज उन्नीस सौ चौंसठ में, ये गुजरात में है और यहाँ से प्राप्त हुआ है घोड़े का, घोड़े की हड्डियाँ और मनके। ओके, नेक्स्ट है बनावली, आर एस बिष्ट ने खोज की, ये हरियाणा के हिसार ज़िले में अवस्थित है। यहाँ से हमको प्राप्त हुआ है मन के जौ खाने वाला, ठीक है, हड़प्पा पूर्व और हड़प्पा संस्कृतियों के साक्ष्य। नेक्स्ट है हमारा धोलावीरा, यहाँ से हमको प्राप्त हुआ है R S Bisht, sorry धोलावीरा। और यहाँ जो खोज करता है वो आर एस बिष्ट है उन्नीस सौ पचासी में। और ये कहाँ से? गुजरात से कच्छ के कच्छ के रण में स्थित है। यहाँ से हमें प्राप्त हुआ है जल निकासी प्रबंधन, जल कुंड, ये सब चीज़ें यहाँ से हमें प्राप्त हुई हैं, हमने इसके बारे में पढ़ लिया। अब आगे चलते हैं। यहाँ लिखा है सिंधु घाटी सभ्यता के चरण, कितने चरण थे? तीन चरण थे, ठीक है। प्रारंभिक हड़प्पाई सभ्यता तैंतीस सौ ईस्वी पूर्व से छब्बीस सौ ईस्वी पूर्व तक। फिर नेक्स्ट है परिपक्व हड़प्पाई सभ्यता छब्बीस सौ ईस्वी पूर्व से उन्नीस सौ ईस्वी पूर्व तक। फिर आता है उत्तर हड़प्पाई सभ्यता, ये उन्नीस सौ ईस्वी पूर्व से तेरह सौ ईस्वी पूर्व तक चला। चलिए पढ़ते हैं इसके बारे में आगे। हम्म देखिए लिखा है कि प्रारंभिक हड़प्पाई सभ्यता तैंतीस सौ ईस्वी प्रारंभिक हड़प्पाई चरण हा हाकार हाकरा चरण से संबंधित है, जिसे घग्गर हाकरा नदी के घाघरा घग्गर हाकरा नदी घाटी में चिन्हित किया गया है। हड़प्पाई लिपि का प्रथम उदाहरण लगभग तीन हजार ईसा पूर्व का इस ईसा पूर्व के समय का मिलता है। इस चरण की विशेषताएं एक केंद्रीय इकाई का होना तथा बढ़ते हुए नगरीय गुण थे। नेक्स्ट है, व्यापार क्षेत्र विकसित हो चुका था और खेती के साक्ष्य भी मिले हैं। उस समय मटर मटर, तिल, खजूर, रुई आदि की खेती होती थी। ओके, नेक्स्ट है, कोट दीजी नामक स्थान परिपक्व हड़प्पाई सभ्यता के चरण के चरण को प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट है, छब्बीस सौ ईस्वी पूर्व तक सिंधु घाटी सभ्यता अपनी परिपक्व अवस्था में प्रवेश कर चुकी थी। नेक्स्ट है, परिपक्व हड़प्पाई सभ्यता के आने तथा सॉरी आने तक प्रारंभिक हड़प्पाई सभ्यता बड़े बड़े नगरीय केंद्रों में परिवर्तित हो चुकी थी, जैसे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो वर्तमान पाकिस्तान में तथा लोथल जो कि वर्तमान में भारत के गुजरात राज्य में स्थित है। ठीक है, पूछा जाएगा कि गुजरात कहाँ पर अवस्थित है तो बताएंगे आप, सॉरी लोथल कहाँ अवस्थित है, गुजरात में। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता के क्रमिक पतन का आरंभ अठारह सौ ईसा पूर्व में माना जाता है। सत्रह सौ ईसा पूर्व तक आते आते हड़प्पा सभ्यता के कई शहर समाप्त हो चुके थे। नेक्स्ट है, परंतु प्राचीन घाटी सभ्यता के बाद की संस्कृतियाँ संस्कृतियों में भी इसके तत्व देखे जा सकते हैं। कुछ पुरातात्विक आंकड़ों के अनुसार उत्तर हड़प्पा काल का अंतिम समय एक हज़ार ईसा पूर्व उन्नीस सौ ईसा पूर्व तक बताया गया है।
नगरीय योजना का विन्यास। देखिए, हड़प्पाई सभ्यता अपनी नगरीय योजना प्रणाली के लिए जानी जाती है। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा नगरों में अपने अपने दुर्ग थे जो नगर से कुछ ऊंचाई पर स्थित होते थे, जिसमें अनुमानतः उच्च वर्ग के लोग निवास करते थे। नेक्स्ट है, दुर्ग से नीचे सामान्यतः ईंटों से निर्मित नगर होते थे जिनमें सामान्य लोग निवास करते थे। हड़प्पा सभ्यता की ध्यान देने योग्य बात यह भी है कि इस सभ्यता में ग्रिड प्रणाली मौजूद थी, जिसके अंतर्गत सड़कें एक दूसरे को समकोण बनाती थीं या समकोण काटती थीं। नेक्स्ट है, अन्न भंडारों का निर्माण हड़प्पा सभ्यता के नगरों की प्रमुख विशेषताएं थी, क्योंकि अन्न भंडार जो गेहूं वगैरह होते थे, चावल वगैरह होते, ये इनका मतलब बहुत भंडार था इस जगह पे। ओके, चलते हैं आगे। लिखा है, जली हुई ईंटों का प्रयोग हड़प्पा सभ्यता की एक प्रमुख विशेषता थी, क्योंकि समकालीन मिस्र में मकानों के निर्माण के लिए शुष्क ईंटों का प्रयोग किया जाता था, प्रयोग होता था। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता में जल निकासी प्रणाली बहुत प्रभावी थी। हर छोटे और बड़े घर घर के अंदर स्वयं का स्नानागार और आंगन होता था। पहले क्या होता था, जो जल निकासी होती थी वो बहुत प्रभावी हुई। जैसे जल की जो कमी होती थी, जैसे समुद्र से जल महल तक पहुंचना है तो वो कैसे पहुंचाया जाता था, वो भी प्रणाली थी। पहले पाइप तो होते नहीं होते नहीं थे, फिर पाइप बनाए गए, पाइप को वहाँ तक डाला गया महल तक, और वो जो बाल्टी होती थी उससे भर भर के डाला जाता था। आपने देखे होंगे खेतों में, ठीक है, उस तरीके से था। फिर आता है, कालीबंगा के बहुत से घरों में कुएं नहीं पाए जाते थे। कुछ स्थानों स्थान जैसे लोथल और धोलावीरा में संपूर्ण विन्यास मजबूत और नगर दीवारों द्वारा भागों में विभाजित था। फिर आता है कृषि। कृषि देखिए, कृषि के बारे में हम जानेंगे। हड़प्पाई गांव मुख्य मुख्यतः प्लावन मैदानों के पास स्थित थे, जो कि पर, जो पर्याप्त मात्रा में अनाज का उत्पादन करते थे। जैसे गेहूं, जो सरसों गेहूं जो सरसों, तेल, मसूर आदि का उत्पादन होता था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किस किस का उत्पादन होता था, गेहूं, जो सरसों, तिल का। गुजरात के कुछ स्थानों में बाजरा उत्पादन के संकेत भी मिले हैं, जबकि यहाँ चावल के प्रयोग के संकेत तुलनात्मक रूप से बहुत ही दुर्लभ मिलते हैं। सिंधु सभ्यता के मनुष्य ने सर्वप्रथम कपास की खेती प्रारंभ की। नेक्स्ट है, वास्तविक कृषि परंपराओं को पुनर्निर्मित करना कठिन होता है, क्योंकि कृषि की प्रधानता का मापन इसके अनाज उत्पादन क्षमता के आधार पर किया जाता है। मोहरों ये मोहरा, मोहरों और टेराकोटा की मूर्तियों पर सांड के चित्र मिले हैं तथा पुरातात्विक खुदाई से बैलों से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। नेक्स्ट है,
जी क्या हुआ? अरे।
हड़प्पा सभ्यता के अधिकतम स्थान अर्ध शुष्क क्षेत्र में मिले हैं, जहां खेती के लिए सिंचाई की आवश्यकता होती है। नहरों के अवशेष हड़प्पाई स्थल सोर्तगई अफगानिस्तान में पाए गए हैं, लेकिन पंजाब और सिंध में नहीं। हड़प्पाई लोग कृषि के साथ बड़े पैमाने में जो पशुपालन है वो करते थे। घोड़े के साक्ष्य सूक्ष्म रूप में मोहनजोदड़ो और लोथल की एक संयुक्त टेराकोटा की मूर्ति से मिले हैं। हड़प्पाई संस्कृति किसी भी स्थिति में अश्व केंद्रित नहीं थी। अब आते हैं अर्थव्यवस्था कैसी थी वहाँ की। देखिए अर्थव्यवस्था के बारे में जानेंगे। अर्थव्यवस्था जो थी वो अनगिनत संख्या में मिली मोहरें, एक समान लिपि, वजन और मापन की विधियों से सिंधु घाटी सभ्यता के लोग के जीवन में व्यापार के महत्व के बारे में पता चलता है। हड़प्पाई लोग पत्थर, धातुओं, सीप या शंख का व्यापार करते थे। धातु मुद्रा का प्रयोग नहीं होता था। व्यापार की वस्तु विनिमय प्रणाली मौजूद थी। अरब सागर के तट पर उनके पास कुशल नौवहन प्रणाली भी मौजूद थी। उन्होंने उत्तरी अफगानिस्तान में अपनी व्यापारिक बस्तियों, बस्तियां स्थापित की थी, जहां से प्रमा-, प्रमाणिक रूप से मध्य एशिया से सुगम व्यापार होता था। दाजला, फरात नदियों की भूमि, ये दाजला और जो फरात है वो नदियां हैं, नदियां नहीं मतलब नदियों की जो भूमि होती है, भूमि वाले क्षेत्र से हड़प्पा वासियों के वाणिज्य संबंधित थे। नेक्स्ट है, हड़प्पाई प्राचीन लेपिस लाजुली मार्ग से व्यापार करते थे, जो संभवतः उच्च लोगों की सामाजिक पृष्ठभूमि से संबंधित था। अब आता है शिल्पकला। ठीक है, हड़प्पाई कांस्य की जो, जो वस्तुएं निर्मित करने की विधि थी उसको उपयोग से भली भांति परिचित थे। तांबा राजस्थान की खेतड़ी खान से प्राप्त किया जाता था और टिन अनुमानित अफगानिस्तान से लाया जाता था। बुनाई उद्योग में प्रयोग किए जाने वाले ठप्पे बहुत सी वस्तुओं पर पाए गए। ओके, ठप्पे मतलब जो मोहरें होती थी वो।
आगे आते हैं, लिखा है बड़ी बड़ी ईंटें निर्मित संरचनाओं से राजगिरी से जैसे महत्वपूर्ण शिल्प के साथ साथ राजमिस्त्री वर्ग के अस्तित्व का पता चलता है। हड़प्पाई नाव बनाने वाले जो हड़प्पाई नाव थे, जो हड़प्पाई नाव बनाने की विधि, मनका बनाने की विधि, मोहरें बनाने की विधि से भली भांति परिचित थे। टेराकोटा की मूर्तियों का निर्माण हड़प्पा सभ्यता की महत्वपूर्ण शिल्प विशेषताएं थी। जौहरी वर्ग सोने, चांदी और कीमती पत्थरों से आभूषणों का निर्माण करते थे। मिट्टी के बर्तन बनाने की विधि पूर्णतः प्रचलन में थी। हड़प्पा वासियों की स्वयं की विशेष बर्तन बनाने की विधियां थीं। हड़प्पाई लोग चमकदार बर्तनों का निर्माण करते थे। संस्थाएं क्या थीं? सिंधु घाटी सभ्यता से बहु, बहुत कम मात्रा में लिखित साक्ष्य मिले, जिन्हें अभी तक पुरातत्वविदों तथा शोधकर्ताओं शोध शोधार्थियों द्वारा पढ़ा नहीं जा सका। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो अभी तक पढ़ी नहीं, नहीं जा सकी, ठीक है। एक परिणाम के अनुसार सिंधु घाटी सभ्यता में राज्य और संस्थाओं की प्रकृति समझना काफ़ी कठिनाई का कार्य है। हड़प्पाई स्थलों स्थलों पर किसी मंदिर के प्रमाण नहीं मिले, अतः हड़प्पा सभ्यता में पुजारियों का प्रभुत्व या विद्यमानता को नकारा जा सकता है। हड़प्पाई सभ्यता अनुमानित व्यापारी वर्ग द्वारा शासित थी। अगर हम हड़प्पा सभ्यता में शक्तियों के केंद्र की बात करें तो पुरातत्व अभिलेखों के द्वारा कोई ठोस जानकारी नहीं मिलती है। कुछ पुरातत्वविदों की राय में हड़प्पा सभ्यता में कोई शासक वर्ग नहीं था तथा समाज के हर व्यक्ति को समाज समान दर्जा प्राप्त था। कुछ पुरातत्वविदों की राय में हड़प्पा सभ्यता में कई शासक मौजूद थे जो भिन्न हड़प्पाई शहरों में शासन करते थे। धर्म, टेराकोटा की मूर्ति लघु मूर्तियों पर एक महिला का चित्र पाया गया। इनमें से एक लघु मूर्ति में महिला के गर्भ से उगते हुए पौधे को दर्शाया गया। क्या पाया गया? महिला के गर्भ से उगते हुए पौधे को दर्शाया गया। हड़प्पाई पृथ्वी के उर्वरक की देवी मानते थे और पृथ्वी की पूजा उसी तरह करते थे जिस प्रकार मिस्र के लोग नील नदी की पूजा देवी के रूप में करते थे। पुरुष देवता के रूप में मोहरों पर तीन श्रृंगी चित्र पाए गए जो कि योगी की मुख मुद्रा में बैठे हुए हैं।
देवता के एक तरफ हाथी, एक तरफ बाघ, एक तरफ गैंडा, उनके सिंहासन के पीछे भैंसा का चित्र बनाया गया है। उनके पैरों के पास दो हिरणों के चित्र हैं। चित्रित भगवान की मूर्तियों की पशुपतिनाथ महादेव की संज्ञा दी गई है। उनके पत्थरों पर लिंग तथा स्त्री जनन अंगों के चित्र पाए गए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग वृक्षों तथा पशुओं की पूजा किया करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे महत्वपूर्ण पशु एक सींग वाला गैंडा था तथा दूसरा महत्वपूर्ण पशु कुवाड़ वाला सांड था। अत्यधिक मात्रा में ताबीज भी प्राप्त किए गए। ओके, आगे चलते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता का पतन। देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता का लगभग 1800 ईस्वी पूर्व में पतन हो गया था, परंतु इसके पतन के कारण अभी भी विवादित है। एक सिद्धांत यह कहता है कि इंडो यूरोपियन जनजातियों जैसे आर्यों ने सिंधु घाटी सभ्यता पर आक्रमण किया तथा उसे हरा दिया। सिंधु घाटी सभ्यता के बाद की संस्कृतियों में ऐसे कई तथ्य पाए गए जिनमें, जिनसे यह सिद्ध होता है कि यह सभ्यता आक्रमण के कारण एकदम विलुप्त नहीं हुई थी। दूसरी तरफ से बहुत से पुरातत्वविद सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का कारण प्रकृति जन्य मानते हैं। फिर नेक्स्ट, प्राकृतिक कारण भूवर्गीय और जलवायु संबंधी भी हो सकते हैं। नेक्स्ट है, यह भी बहुत, यह भी कहा जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता के क्षेत्र में अत्यधिक विवर्तनिकी विक्षोभों की उत्पत्ति हुई, जिसके कारण अत्यधिक मात्रा में भूकंपों की उत्पत्ति भी हुई है। एक प्राकृतिक कारण वर्ष, वर्षण प्रतिमान का बदलाव भी हो सकता है। एक अन्य कारण यह भी हो सकता है कि नदियों द्वारा अपना मार्ग बदलने के कारण खाद्य उत्पादन क्षेत्रों में बढ़ा गई हो। इन प्राकृतिक आपदाओं को सिंधु घाटी सभ्यता के पतन का मंद गति से हुआ परंतु निश्चित कारण माना गया। अब हम चलते हैं अपने प्रैक्टिस सेट पर, क्वेश्चन पर, कैसे क्वेश्चन आएगा देखते हैं।
आ गए हम क्वेश्चन पे। लिखा है हड़प्पा सभ्यता का सर्वाधिक मान्यता प्राप्त काल कौन सा है? तो वो है तो वो है हमारा कौन सा? पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। ओके, नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता निम्नलिखित में से किस सभ्यता के समकालीन नहीं थी? तो वो किस सम नहीं थी? तो वो थी ग्रीक, ग्रीक। आंसर होगा हमारा डी। ओके, सिंधु घाटी सभ्यता कहाँ तक विस्तृत थी? कहाँ तक विस्तृत थी? तो वो थी हमारा पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, सिंध और बलूचिस्तान। ओके, नेक्स्ट है सिंधु घाटी सभ्यता में घोड़ों के अवशेष कहाँ से मिले? कहाँ से मिले घोड़ों के अवशेष? तो वो मिले हमें सूरकोटदा से। ओके, नेक्स्ट है सिंधु घाटी स्थल कालीबंगन किस प्रदेश में है? देखिए ये सारे क्वेश्चन ये पूछे गए हैं, एसएससी एम मैट में आया था उन्नीस सौ निन्यानवे में और दो, दो बार पूछा गया, दो हज़ार दो में भी आया। तो इसका आंसर क्या होगा? राजस्थान। ठीक है, फिर आता है निम्नलिखित में से किस पदार्थ का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया गया? वो तो था सेल खेड़, सेल खड़ी। ओके, नेक्स्ट है हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? हड़प्पा सभ्यता किस युग की थी? वो कांस्य युग की थी। ओके, नेक्स्ट है सिंध घाटी सभ्यता के लोग, लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो वो था व्यापार करना। ओके, नेक्स्ट है हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे। हड़प्पा सभ्यता के निवासी कैसे थे? वो थे शहरी। ठीक है, शहरी तो थे। सिंध सभ्यता के, सिंध सभ्यता के घर किस से बनाए जाते थे? तो वो बनाए जाते थे ईंट से। नेक्स्ट है हड़प्पावासी किस धातु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो वो किसमें थे? वो थे कपास में। नेक्स्ट है, कपास में थे, ठीक है, कपास के औजार में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? सर्वप्रथम खोजकर्ता बताइए, सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? दयाराम साहनी। ओके, नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता का पत्तन नगर यानी बंदरगाह कौन सा था? तो वो था मोहनजोदड़ो, ठीक है, सॉरी मोहनजोदड़ो नहीं था, वो था लोथल रोपड़। ओके, बी। पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया कि सिंधु घाटी के लोग माप और तौल से परिचित थे। यह खोज कहाँ पर हुई थी या कहाँ कहाँ पर हुई थी? ठीक है, सीडीएस में पूछा पूछा गया क्वेश्चन है और एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है। तो ये था हमारा लोथल आंसर, लोथल। नेक्स्ट है, हड़प्पाकालीन समाज किन वर्गों में विभक्त था? जो हड़प्पाकालीन समाज था वो किन वर्गों में विभक्त था? तो वो था हमारा किसमें? राजा, पुरोहित, सैनिक और शूद्र में। सिंधु सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है बताइए? जो सिंधु सभ्यता थी उसका सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या है? तो वो है हड़प्पा सभ्यता। निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण सिंधु सभ्यता के लोगों का सही चित्रण करता है? उनके मह उनके विशाल महल और मंदिर होते थे। वे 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 देवियों और देवता दोनों की पूजा करते थे। वे युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे जाने वाले रथों का प्रयोग करते थे। तो बताइए, तो आंसर इसका क्या होगा? आंसर उस, इसका होगा कौन सा होगा आंसर? वे देवियों, देखिए ये वाला हो, वे देवियों और देवताओं की पूजा करते थे, तो केवल दूसरा आंसर सही है। ओके, नेक्स्ट है, हम्म। हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई थी? 1921 में। ओके, नेक्स्ट आता है हमारा, हड़प्पा सभ्यता के बारे में कौन सी युक्ति सही है? कौन सी युक्ति सही है? तो वो हमारी है, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ कर दिया। सी। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति थी, हड़प्पा लोगों की सामाजिक पद्धति थी, कौन सी थी? तो वो थी उचित सम, समतापवादी। नेक्स्ट है, सिंध का नखलिस्तान बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पुरा स्थल को कहा गया है? तो वो कहा गया है मोहनजोदड़ो को। किसको कहा गया है? मोहनजोदड़ो को। बंद कर देना लाइट। हड़प्पा सभ्यता के संपूर्ण क्षेत्र का आकार किस प्रकार का था? लाइट बंद कर दो। किस प्रकार का था? तो वो था आयताकार, सॉरी नहीं, त्रिभुजाकार। नेक्स्ट है सूची एक और सूची दो को मिलाना है, ठीक है। तो सूची एक सूची दो को मिलाएंगे कैसे? देखिए, हड़प्पा कहाँ किस नदी पर था? रावी नदी पर, ये बात सही है। फिर लिखा है मोहनजोदड़ो सिंध, सिंधु नदी पर, लोथल भग भोगवा नदी, कालीबंगा घग्गर नदी पर, तो ऑप्शन हमारा ए सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत हल से जी जोते गए खेत का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो ये कहाँ से मिला है? ये मिला है हमें कहाँ से? कालीबंगा से। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी सभ्यता की मुद्राओं में से किस देवता के समतुल्य चित्रांकन, चित्रांकन मिलता है? तो वो मिलता है हमारे किससे? वो मिलता है हमें आग शिव से। ओके, फिर है निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में था? तो वो था हमारा किसमें? लोथल में। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो का स्थानीय नाम है मृतकों का टीला, डी।
Mount of death. Okay, ये थे हमारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने बता दिए क्वेश्चन, और आपका और टॉपिक कंप्लीट हो गया है मोहनजोदड़ो का। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन टॉपिक है उसके बारे में हम आपको नेक्स्ट क्लास में बताएंगे। तब तक के लिए मिलते हैं, तब तक के लिए bye, thank you for watching.